दोस्तों नमस्कार, मैं आपका दोस्त इंजीनियर कुमार मनीष स्वागत करता हूं आपके यूट्यूब चैनल Job India में। प्यारे दोस्तों, अभी आपने Job India को सब्सक्राइब नहीं किया है, जल्दी से हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दो, वीडियो को लाइक कर दो, वीडियो को शेयर कर दो। दोस्तों Railway की तरफ से ज़बरदस्त नई भर्ती लेकर आ चुका हूं। आज है दोस्तों 14 जनवरी और आज की नई भर्ती लेकर आ चुका हूं। टोटल 75 पदों पर Railway की तरफ से staff nurse, pharmacist, dresser, paramedical staff, इसके अलावा फिजियोथेरेपिस्ट और भी बहुत सारे पोजीशन है जिस पर दोस्तों फुल नोटिफिकेशन आ चुका है। इसमें आप लोगों का वॉक इन इंटरव्यू होगा और इंटरव्यू दोस्तों अलग अलग डेट में होगी पोजीशन के अनुसार। लेकिन यहाँ पे आप लोगों का जो इंटरव्यू होगा 18 जनवरी से लेकर 25 जनवरी के बीच में दोस्तों इंटरव्यू होगा। तो दोस्तों इस वीडियो में क्वालिफिकेशन क्या होगी, जॉब लोकेशन क्या है, सैलरी कितनी मिलेगी, कैसे फॉर्म को अप्लाई करना है, कहाँ से भर्ती निकाली गई है, जॉब लोकेशन क्या है और इंटरव्यू कैसे होगा, इंटरव्यू डेट क्या है, बिल्कुल प्यारे दोस्त ए टू जेड सारी जानकारी आपको जो है इस वीडियो में दी जाएगी। तो आपसे रिक्वेस्ट है हमारे साथ बने रहिए और पूरा वीडियो देखिए। चलिए आपको लेके चलते हैं सबसे पहले ऑफिशियली नोटिफिकेशन पर। दोस्तों नोटिफिकेशन का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है, वहां पे क्लिक करके इस पीडीएफ को डाउनलोड कर सकती हो। लेकिन सबसे पहले आप लोग पूरा वीडियो अच्छे से देख लो। यहाँ पे डेट दिया गया है 11 जनवरी 2022। तो दोस्तों बिल्कुल ऑफिशियली नोटिफिकेशन है। दक्षिण पूर्व मध्य railway, south east central railway Bilaspur Chhattisgarh से दोस्तों यह भर्ती निकाली गई है। अब आप लोगों की जॉब लोकेशन की हम बात कर लें तो यहाँ पे दोस्तों नीचे दिया गया है, आप लोग देखोगे तो दोस्तों Covid nineteen pandemic, Covid nineteen pandemic central hospital south east central railway Bilaspur. तो दोस्तों Covid nineteen central hospital south east central railway Bilaspur Chhattisgarh आप लोगों की जॉब लोकेशन होगी। यहाँ से दोस्तों 75 पदों पर यह भर्ती रिलीज कर दी गई है, डेट यहाँ पे देख सकती हो। तो दोस्तों संविदा पर भर्ती निकाली गई है और कोविड नाइन्टीन की यहाँ पे वैकेंसी है 3 से 6 महीने के यहाँ पे वैकेंसी होने वाली संविदा पर। अगर आपकी परफॉर्मेंस अच्छी होगी तो ड्यूरेशन बढ़ाई जाएगी, नहीं तो फिर दोस्तों कोविड नाइन्टीन की यहाँ पे वैकेंसी है, आपको एक्सपीरियंस भी दिया जाएगा। तो हमने आपको बता दिया है कि कहाँ से भर्ती निकाली गई है और जॉब लोकेशन दोस्तों क्या होने वाली है। नीचे आओगे तो देख सकती हो टोटल 75 वैकेंसी है। यहाँ पे स्टाफ नर्स की 49 वैकेंसी है, जिसमें स्टाफ नर्स में यूआर कैटेगरी के लिए 23 वैकेंसी है, ओबीसी के लिए 12 वैकेंसी, एससी के लिए 5 वैकेंसी, एसटी के लिए 3 वैकेंसी, ईडब्ल्यूएस के लिए 6 वैकेंसी। और इसमें दोस्तों अगर आपके पास एक्सपीरियंस नहीं है तो भी आप लोग अप्लाई कर सकते हो, आपका भी सिलेक्शन होगा। लेकिन किसी के पास अगर एक्सपीरियंस है तो आपको प्रेफरेंस दिया जाएगा। इसमें जीएनएम बीएससी नर्सिंग अप्लाई करेंगे बिना एक्सपीरियंस के, बिल्कुल फ्रेशर वाले भी अप्लाई कर सकते हैं। और एक्सपीरियंस है बहुत ही अच्छी बात है, आप लोग अप्लाई करिए। एज की बात करें तो 20 से लेकर 40 ईयर्स यहाँ पे दोस्तों एज लिमिट रखी गई है, जिसमें नीचे आओगे तो नंबर टू देखिए फार्मासिस्ट की चार वैकेंसी है, यूआर कैटेगरी में तीन वैकेंसी है। एक बार और आपको बता दें, ओबीसी वालों को इसमें तीन वर्ष की छूट मिलेगी और दोस्तों एससी और एसटी वालों को पाँच वर्ष की छूट मिलने वाली है। अब यहाँ पे फार्मासिस्ट के लिए टोटल चार वैकेंसी है, जिसमें अगर हम बात करें तो डी फार्मा अप्लाई कर सकते हैं, साथ ही बी फार्मा भी अप्लाई कर सकते हैं, बिना एक्सपीरियंस के अप्लाई कर सकते हो, फ्रेशर अप्लाई कर सकते हैं। एज की बात करें तो ट्वेंटी से लेके थर्टी ईयर्स यहाँ पे दोस्तों एज लिमिट रखी गई है और एज क्राइटेरिया में जो है गवर्नमेंट रूल के अनुसार आप लोगों को छूट मिलने वाली है। नंबर थर्ड देखिए, ड्रेसर की यहाँ पे दोस्तों छः वैकेंसी है और जनरल कैटेगरी में देखिए पाँच वैकेंसी है, ओबीसी में एक वैकेंसी है। अगर एससी के लिए देखिए, एससी के लिए वैकेंसी नहीं है, ना ही एसटी के लिए है, तो आप लोग क्या कर सकते हो, जो एससी की वैकेंसी नहीं है, एसटी की वैकेंसी नहीं है, वे लोग यूआर कैटेगरी में फाइट कर सकते हैं, यूआर कैटेगरी में अप्लाई करेंगे, जाके इंटरव्यू दे सकती हो, कोई प्रॉब्लम नहीं होगा। और यहाँ पे एज की बात करें तो एटीन से लेकर थर्टी थ्री ईयर्स दोस्तों एज लिमिट रखी गई है। एक्सरे टेक्नीशियन की तीन वैकेंसी है जो कि जनरल कैटेगरी में है, तो सभी लोग अप्लाई करेंगे। इसमें अगर आपने रेडियोग्राफी में डिप्लोमा कर रखा है या एक्सरे टेक्नीशियन में डिप्लोमा कर रखा है या साइंस से या आपने रेडियोग्राफी में डिप्लोमा के साथ एक्सरे टेक्नीशियन का कोर्स कर रखे हो तो भी आप लोग अप्लाई करोगे। उन्नीस से लेकर तैंतीस वर्ष यहाँ पे दोस्तों एज लिमिट रखी गई है। बाकी नीचे आओगे तो डेंटल हाइजीनिस्ट की यहाँ पे एक वैकेंसी है, इसमें जो है डिप्लोमा सर्टिफिकेट कोर्स या डिग्री वाले अप्लाई करेंगे। और लैब सुपरिटेंडेंट की यहाँ पे दो वैकेंसी है, इसमें बायोकेमिस्ट्री या माइक्रोबायोलॉजी या लाइफ साइंस या बीएससी केमिस्ट्री या फिर अगर आपने बीएससी कर रखे हो या फिर आपने डीएमएलटी कर रखा है या फिर आपने दोस्तों बीएमएलटी भी कर रखा है तो भी आप लोग यहाँ पे अप्लाई करोगे। दो वैकेंसी। एज की बात करें तो एटीन से लेकर थर्टी थ्री यहाँ एटीन से लेकर थर्टी थ्री ईयर्स दोस्तों ये एज लिमिट रखी गई है। आगे देखते हैं फटाफट जल्दी जल्दी। इसके बाद देखिए लैब असिस्टेंट ग्रेड सेकंड की यहाँ पे वैकेंसी डीएमएलटी, इसमें दोस्तों अप्लाई करेंगे, डीएमएलटी वाले ही अप्लाई करेंगे। बाकी यहाँ पे और इन्फॉर्मेशन नहीं है तो डीएमएलटी वाले ही यहाँ पे अप्लाई करेंगे। एज यहाँ पे देख लेना आप लोग। फिजियोथेरेपिस्ट में दोस्तों बीपीटी वाले अप्लाई करेंगे। अगर आपने फिजियोथेरेपी में बैचलर डिग्री ले रखे हो तो आप लोग अप्लाई करोगे। एक्सपीरियंस दोस्तों यहाँ पे दो साल का मांगा गया है, चाहे फिर गवर्नमेंट हो या प्राइवेट हॉस्पिटल हो, लेकिन कम से कम ए दो साल का एक्सपीरियंस होना चाहिए और वन हंड्रेड बेडेड हॉस्पिटल आपके पास जो है एक्सपीरियंस होना चाहिए, तभी आप लोग तभी आप लोग दोस्तों फिजियोथेरेपिस्ट में अप्लाई करोगे। बाकी आप लोग देख लेना टोटल सेवेंटी फाइव पदों पर यह भर्ती Railway की तरफ से कोविड नाइन्टीन के लिए वैकेंसी निकाली गई है। जो दोस्तों तीसरा लहर आ रहा है इसको देख कर यह भर्ती निकाली गई है ओमिक्रॉन के तहत। तो पहले बोल रहा हूँ कि परमानेंट भर्ती नहीं है, संविदा पर भर्ती है। बाकी यहाँ पे जो है एज क्राइटेरिया के बारे में हमने आपको जानकारी दोस्तों दे दी है। यहाँ पे सैलरी के बारे में देखोगे तो देखिए सैलरी दोस्तों स्टाफ नर्स को लेवल सेवन के अंतर्गत दी जाएगी, जो कि अधिकतम सैलरी जो है चौवालीस हज़ार नौ सौ रुपये ये बेसिक सैलरी है। इसके साथ ही आप लोगों को बहुत सारे यहाँ पे अलाउंस दिए जाएंगे।
डीए दिया जाएगा, आपको एचआरए दिया जाएगा, आपको ट्रांसपोर्ट अलाउंस दिया जाएगा, एचपीए दिया जाएगा। तो बहुत ही ज़बरदस्त सैलरी है यहाँ पे Railway में। और बेसिक सैलरी देख सकते हो चौवालीस हज़ार नौ सौ रुपये है, प्लस आपको अलाउंस भी दिया जाएगा। तो भाई सैलरी बहुत ही अच्छी है। नीचे देखोगे दोस्तों फार्मासिस्ट के लिए यहाँ पे उनतीस हज़ार दो सौ रुपये बेसिक सैलरी है, प्लस आपको D A H R A transport allowance, T A H P A ये भी दिया जाएगा। ड्रेसर की यहाँ पे बेसिक सैलरी उन्नीस हज़ार नौ सौ रुपये है। एक्सरे टेक्नीशियन की बेसिक सैलरी उनतीस हज़ार दो सौ रुपये है। डेंटल हाइजीनिस्ट की दोस्तों पैंतीस हज़ार चार सौ रुपये बेसिक सैलरी है और लैब सुपरिटेंडेंट के लिए पैंतीस हज़ार चार सौ रुपये बेसिक सैलरी है। फिजियोथेरेपिस्ट के लिए पैंतीस हज़ार चार सौ रुपये दोस्तों बेसिक सैलरी यहाँ पे होने वाली है। बाकी आप लोग एक बार दोस्तों देख लेना। बाकी इंटरव्यू देखिए, सबसे पहले आपको बता दें नीचे एप्लीकेशन फॉर्म दिया गया है, इस एप्लीकेशन फॉर्म को अच्छे से फिल करिए और जो भी आपके पास डॉक्यूमेंट्स हैं उसको भी दोस्तों अटैच करके डायरेक्ट आपको जाना है वॉक इन इंटरव्यू के लिए। इसके लिए कोई अलग से फॉर्म अप्लाई नहीं करना है, ना ही कोई आपको ईमेल करना है, ना ही ना ही कोई आपको स्पीड पोस्ट करना है। बस आपको जो है इस फॉर्म को अच्छे से फिल करिए, जो भी डॉक्यूमेंट्स हैं उसको अटैच करके बस जाइए आप लोग वॉक इंटरव्यू के लिए। वहाँ पे आपका इंटरव्यू होगा, फिर आपका सिलेक्शन होगा। बाकी यहाँ पे दो मोबाइल नंबर दिए गए हैं, वेबसाइट दिया गया है और इन मोबाइल नंबर पर आप लोग संपर्क कर लेना। वॉक इन इंटरव्यू दोस्तों होगा, मैंने आपको एड्रेस बता रखा है। अब यहाँ पे जो है आप लोग आओगे तो इंटरव्यू डेट के बारे में बात करें तो दोस्तों अल्फ़ाबेट के तहत जो है आप लोगों का इंटरव्यू होगा। ए टू जी, ए से जी के बीच में जिनका यहाँ पे नेम होगा, जैसे कि अगर आपका अमित है तो फिर आपका इंटरव्यू होगा अट्ठारह जनवरी को। अगर आपका हरीश नाम है, एच से नाम है और एच से एल के बीच में नाम है तो फिर आपका इंटरव्यू उन्नीस जनवरी को होगा। तो अल्फ़ाबेट के तहत जो है आप लोगों का इंटरव्यू होगा। और स्टाफ नर्स का इंटरव्यू दोस्तों अट्ठारह, उन्नीस, बीस, इक्कीस जनवरी को होगा। और टाइम दिया गया है मॉर्निंग शिफ्ट साढ़े नौ बजे से लेकर दोपहर साढ़े बारह बजे तक। और फिर दोस्तों दोपहर डेढ़ बजे से तीन बजे के बीच में दो शिफ्ट में आप लोगों का इंटरव्यू होगा। फिर दोस्तों फार्मासिस्ट, एक्सरे टेक्नीशियन, ड्रेसर का यहाँ पे देखिए सभी लोगों का जो है बाईस जनवरी को इंटरव्यू होगा, हमने आपको टाइम बता रखा है। और इसी तरह से यहाँ पे देखिए फिजियोथेरेपिस्ट, लैब असिस्टेंट, इन लोगों का चौबीस जनवरी और पच्चीस जनवरी को दोस्तों इंटरव्यू होने वाला है। तो दोस्तों इस पीडीएफ का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है, जाके क्लिक करके पीडीएफ को डाउनलोड कर लो। थैंक यू दोस्तों, कैसा लगा वीडियो ज़रूर बताइएगा। मैं आपसे रिक्वेस्ट करता हूं आप लोग जो है इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए। धन्यवाद।